दोस्तों एलआईसी की तरफ से जो है एक बहुत ही शानदार scholarship निकाली गई है। अगर आप दसवीं पास कर चुके हैं या बारहवीं पास कर चुके हैं, आप किसी भी कैटेगरी से आते हो, general, OBC, SC, ST, male हो या फीमेल हो, सबके लिए ये जो है scholarship होने वाला है। ऑल इंडिया सभी कैंडिडेट्स यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। हम समझेंगे इस scholarship में कितना रुपए आपको scholarship मिलता है। सिलेक्शन प्रोसेस सिर्फ और सिर्फ मेरिट के बेस पे होने वाला है, कोई आपका रिटन एग्जाम नहीं होगा। आप फॉर्म भरेंगे, आपके मैट्रिक इंटर में जो परसेंटेज है उसके बेस पे आपका सिलेक्शन यहाँ पे होने वाला है। तो ये एलआईसी की तरफ से जो है बहुत ही अच्छी scholarship यहाँ पे निकाली गई है। ऑल इंडिया किसी भी राज्य से आते हैं, किसी भी बोर्ड से अगर आप दसवीं पास कर चुके हैं, बारहवीं पास कर चुके हैं, तो आप इस scholarship के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आप सबको पता है लाइफ इंश्योरेंस जो कंपनी है, corporation of India, life insurance corporation of India, Bharat सरकार की एक बहुत ही दिग्गज कंपनी है एलआईसी। आप सबको पता है यहाँ इंश्योरेंस होता है। तो इसी के तहत जो है ये scholarship यहाँ पे चलाई जा रही है। इस scholarship का जो नाम है वह है Golden Jubilee Scholarship Scheme 2023। इसी स्कीम के तहत आपको जो है scholarship यहाँ पे मिलने वाला है। तो पहले हम समझते हैं इस scholarship के लिए कौन एलिजिबल है और इसके बाद से आपकी फैमिली इनकम क्या होनी चाहिए और इसके बाद से हम समझेंगे कितना रुपया आपको scholarship मिलेगा। अब देखिए, इसमें अगर आप आईटीआई कर रहे हो, डिप्लोमा कर रहे हैं, ग्रेजुएशन कर रहे हो, ग्रेजुएशन में कोई भी विषय कर रहे हो, बीटेक या अब डॉक्टरेट की आप कर रहे हो मेडिकल में, या अगर आप बीए बीएससी बीकॉम कर रहे हो तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। सबके लिए यहाँ पे मौका मिलने वाला है। जबरदस्त जो है अपॉर्चुनिटी है scholarship लेने के लिए। तो आप जरूर फॉर्म को अप्लाई करिए। चालीस हजार से लेकर पंद्रह हजार तक scholarship यहाँ पे मिलती है, अलग अलग जो है कोर्स वाइज, अलग अलग क्वालिफिकेशन वाइज। तो समझते हैं सारी इन्फॉर्मेशन को और उसके बाद से हम आपको एक फॉर्म अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस बताएंगे, जो कि आवेदन स्टार्ट हो चुका है। आप किसी भी राज्य से आते हैं तो यहाँ पे अपना राज्य चूज करके और फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और आपका scholarship यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। आपके अकाउंट में सीधे जो है यहाँ पे scholarship आने वाली है और ये भारत सरकार की एलआईसी कंपनी के द्वारा जो है ये निकाला गया है scholarship है। अच्छी scholarship है, आप जरूर फॉर्म भरिएगा। चलिए हम समझते हैं सबसे पहले यहाँ पे जो है कि आपको scholarship कितना मिलता है। देखिए पहले हम बताते हैं scholarship कितना आपको दिया जाता है सरकार के द्वारा। यहाँ देखिए, अगर आप बारहवीं पास है और मेडिकल के फील्ड में अगर आप जो है यहाँ पे पढ़ाई कर रहे हैं, देखिए सबसे पहले समझिए, अगर आप दसवीं जो है ना 2023 में पास कर चुके हो या बारहवीं 2023 में पास कर चुके हो और आप कहीं ना कहीं एडमिशन ले चुके हो और आप कहीं ना कहीं पढ़ाई कर रहे हो किसी भी संस्था से जो गवर्नमेंट के द्वारा मान्यता प्राप्त हो या प्राइवेट हो, फिर भी वो मान्यता प्राप्त हो, तो आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करेंगे। तो ये उनके लिए जो 2023 सत्र में अपना मैट्रिक और इंटर पास है, टेंथ और ट्वेल्थ, और वो कहीं ना कहीं पढ़ाई कर रहे हैं, एडमिशन ले चुके हैं, समझ रहे हैं ना, तो ये यहाँ पे मिलने वाला था। मान लीजिए कोई बंदा बारहवीं के बाद जो है मेडिकल फील्ड में एडमिशन ले चुका है तो उनको चालीस हजार पर एनम यहाँ पे सरकार देगी तीन इंस्टॉलमेंट में। अगर मान लीजिए चार साल का कोर्स है तो समझ सकते हैं कितना रुपए आपको यहाँ पे मिलने वाला है। अगर कोई ऐसा मेडिकल का कोर्स कर रहा है जो तीन साल का है तो समझिए कितना scholarship यहाँ पे मिलने वाला है। और ये टू इंस्टॉलमेंट में मिलेगा, एक बार बारह हजार और यहाँ पे यहाँ पे देखेंगे सोलह हजार। तो ऐसे आपको इंस्टॉलमेंट पे मिलने वाला, सॉरी थ्री इंस्टॉलमेंट आपको यहाँ पे पैसे मिलने वाले हैं। तो ये आपका scholarship का अमाउंट है। अगर आप इंजीनियरिंग को कोर्स कर रहे हैं तो तीस हजार पर एनम, यानी तीस हजार एक साल में आपको यहाँ पे सर मतलब मिलेगा एलआईसी की तरफ से scholarship, जिसमें आपका देखेंगे तो तीन पेबल इन थ्री इंस्टॉलमेंट यहाँ पे नौ हजार ईच एंड थर्ड इंस्टॉलमेंट बारह हजार। तो इस तरह से आपका scholarship यहाँ पे रहेगा। तो ये बहुत ही अच्छी है, बारहवीं के बाद ये इंजीनियरिंग कोई भी कोर्स कर रहा है तो यहाँ पे ले सकता है। अगला जो scholarship है डिग्री कोर्स के लिए, अगर आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं B A, B S C, B com या डिप्लोमा में एडमिशन आपने लिया हुआ है जो थ्री इयर्स का होता है, तो उसमें भी आपको यहाँ पे मिलता है scholarship जो कि बीस हजार पर एनम। अगर मान लीजिए तीन साल का कोर्स होता है बी ए बी एस सी तो बीस तीस साठ, साठ हजार मिलेगा। चार साल का अगर होता है B A B S C course तो अस्सी हजार आपको यहाँ पे मिलेगा। इसके बाद से यहाँ पे स्पेशल गर्ल्स के लिए है जो यहाँ पे मैट्रिक पास कर चुकी है और वो इंटरमीडिएट में या डिप्लोमा में या और किसी कोर्स में आईटीआई में अगर वो पढ़ाई कर रहे हैं तो उनको पंद्रह हजार रुपये पर एनम यहाँ पे मिलने वाला है। मान लीजिए कोई ऐसी गर्ल्स है जो मैट्रिक पास करके आईटीआई में एडमिशन ले चुकी है तो उनको तीस हजार scholarship मिलेगा दोनों ईयर्स को मिला के। या बारहवीं में एडमिशन ली है तो दो साल का बारहवीं होता है तो तीस हजार scholarship मिलेगा। तो ये scholarship होता है, आप जरूर फॉर्म को भरिएगा। लेकिन यहाँ पे टर्म कंडीशन है, क्या टर्म कंडीशन है समझिएगा। यहाँ पे टर्म कंडीशन ये है कि आपके दसवीं बोर्ड में साठ परसेंट मार्क्स कम से कम होने चाहिए और आप 2022-23 एकेडमिक ईयर में पढ़ाई कर चुके हो, यानी 2023 आपका पासिंग ईयर होना चाहिए, तो ही आप इस scholarship स्कीम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद से अगर आप जो है बारहवीं पास हो या डिप्लोमा पास हो एकेडमिक ईयर 22-23 में 60% मार्क्स के साथ, तो ही आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो आप बारहवीं पास होंगे तो आप मेडिसिन में या इंजीनियरिंग में या ग्रेजुएशन में कहीं ना कहीं तो एडमिशन लिए होंगे, तो आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। या आईटीआई वगैरह भी यहाँ पे कर रहे हैं तो भी आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो ये scholarship की ओवरऑल जानकारी है। आप सीबीएसई बोर्ड से पढ़ाई कर रहे हो या बिहार बोर्ड से पढ़ाई कर रहे हो या उत्तर प्रदेश बोर्ड से पढ़ाई कर रहे हो, किसी भी बोर्ड से आप पढ़ाई कर रहे हो तो आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करेंगे। फॉर्म भरने के लिए आपको बैंक अकाउंट जो है लगेगा, उसी में आपके पैसे जाएंगे। तो इतना जानकारी आपको समझ में आ गया। एक चीज और टर्म कंडीशन थोड़ा सा मैं बताना चाहूंगा, आपकी फैमिली इनकम जो है ना, यहाँ पे एक नियम दिया है कि आपका इनकम जो सर्टिफिकेट होना चाहिए, ये देखिए यहाँ पे फैमिली इनकम जो है ढाई लाख पर एनम से कम होना चाहिए। तो ढाई लाख आप सब जानते ही हो, एनुअल इनकम बाईस तेईस सेशन वाला आपका फैमिली इनकम ढाई लाख से कम होना चाहिए। गार्जियन पेरेंट्स का पूरा इनकम मिला के ढाई लाख से ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो ये भी टर्म कंडीशन में आएगा। बाकी यहाँ रेट ऑफ scholarship दिया हुआ है जो कि मैंने आपको ऑलरेडी स्ट्रक्चर वे में बता दिया। समझ में आ गया। अब चले जानते हैं कैसे आपको फॉर्म को भरना है। हम एक फॉर्म भर के बताएंगे और उसके बाद उसी बेस पे आप जैसे चाहे वैसे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो L I C India dot in की वेबसाइट पे हम चलते हैं और वहीं से आपको फॉर्म को भर के बताते हैं। तो देखिए ये इसका आवेदन का फॉर्म है। ये लिंक पे आप आएंगे L I C India dot in, इसका मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, या D S helping forever dot com की वेबसाइट से भी आप प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पे आप इस स्कीम के बारे में समझ सकते हैं, यहाँ इंस्ट्रक्शन समझ सकते हैं और यहीं पे आप देखेंगे कि after reading instruction carefully click here to apply, तो यहाँ पे क्लिक करके आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। हम इस पे क्लिक करते हैं, ओके करेंगे, ओके करते हैं, ये हमको एक दूसरे वेबसाइट पर लेकर जाएगा।
जो इन्हीं का वेबसाइट है और यहीं से आपको फॉर्म को भरना है। अब समझते हैं कैसे फॉर्म को भरना है। तो देखिए, सबसे पहले अपना राज्य चूज करेंगे, किस राज्य से आप बिलोंग करते हैं। फिर यहाँ डिस्ट्रिक्ट आएगा, डिस्ट्रिक्ट चूज करेंगे। फिर यहाँ अपना फर्स्ट नेम, मिडिल और सर नेम, सर नेम मतलब होता है लास्ट नेम। मान लीजिए आपका नाम दीपक कुमार है तो दीपक और यहाँ सर नेम कुमार लिख दीजिएगा। दीपक कुमार सिंह है तो दीपक और यहाँ कुमार और यहाँ पे सिंह लिख दीजिएगा ऐसे। या सिर्फ आपका नाम दीपक है तो दीपक यहाँ लिख दीजिएगा। तो ऐसे आपको जो है क्या करना है, अपना नाम को फिल करना। बहुत सारे लोगों को फर्स्ट और सर नेम में समझ में नहीं आता, तो इसलिए मैंने बता दिया। अब यहाँ पे फादर्स नेम और यहाँ जेंडर बताएंगे और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ बताएंगे, नेशनलिटी बताएंगे, यहाँ अपना एड्रेस लिखेंगे। ये जो है आपको दो लाइन यूज करना है। तो इसी में क्या करेंगे, यहाँ पे विलेज लिख दीजिएगा, जो भी आपका विलेज हो, यहाँ पोस्ट लिख दीजिएगा, यहाँ थाना लिख दीजिएगा, यहाँ सिटी लिख सकते हैं जहां से भी आप आपका सिटी है, यहाँ पिन कोड लिख दीजिएगा। अगर आपका शहर जैसा एड्रेस है तो शहर जैसा दोनों लाइन को यूज करते हुए मकान, फ्लैट, गली, जो भी लैंडमार्क वगैरह होता है, शहर में जैसा एड्रेस होता है वैसे आप लिख सकते हैं। फिर यहाँ पिन कोड, यहाँ लैंडलाइन नंबर ये देना चाहते दीजिए, वरना ये मैंडेटरी नहीं है, इसे छोड़ दीजिएगा। यहाँ नीचे आएंगे तो मोबाइल नंबर, यहाँ ईमेल एड्रेस, यहाँ कैटेगरी आपको बताना है। आप जनरल हैं, ओबीसी हैं, एससी एसटी हैं, विकलांग है या अदर्स हैं, तो जो भी कैटेगरी से आप आते हैं यहाँ पे आपको बता देना है। Apply for scholarship after completing, मतलब आप दसवीं पास करके अप्लाई कर रहे हैं या बारहवीं या डिप्लोमा पास करके अप्लाई कर रहे हैं। अब हमें बारहवीं मैंने चूज किया तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे स्ट्रीम आएगा कि आप क्या पढ़ रहे हैं, आर्ट्स से ग्रेजुएशन कर रहे हैं या साइंस या कॉमर्स या डिप्लोमा कोर्स कर रहे हैं या इंटीग्रेटेड कोर्स होता है। इंटीग्रेटेड मतलब होता है जैसे बारहवीं के बाद बहुत सारे लोग BED करते हैं, इंटीग्रेटेड वाला चार साल का होता है जिसमें आपको ग्रेजुएशन की सर्टिफिकेट मिलती है, साथ साथ आपको BED भी मिल जाता है, तो इंटीग्रेटेड कोर्स होता है। या और कोई भी हो सकता है इंटीग्रेटेड कोर्स, तो वो आप कर सक कर रहे हैं, या वोकेशनल कोर्स कर रहे हैं, डिप्लोमा कर रहे हैं बारहवीं के बाद, जैसे कि बहुत सारे डिप्लोमा कोर्स होते हैं, कॉमर्स कर रहे हैं जैसे बीए या बी कॉम या बीएससी, मेडिकल में आप काम मतलब यहाँ पे कर रहे हैं या इंजीनियरिंग कर रहे हैं, अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे बता देंगे। तो मान लीजिए हम यहाँ पे आर्ट्स चूज किए, कोर्स का नाम बताएंगे, कोर्स ड्यूरेशन कितने वर्ष का वो कोर्स है, चार साल है या तीन साल है या पांच साल है, तो यहाँ पे आएगा, अपने अकॉर्डिंग बता देंगे। फिर यहाँ पे फैमिली का एनुअल इनकम क्या है, तो यहाँ पे देखेंगे लेस देन पच्चीस हजार पर एनम, पचास हजार, पचहत्तर हजार, एक लाख, एक लाख पचास हजार, दो लाख, ढाई लाख, चार लाख, क्या है यहाँ पे चूज कर लेंगे। तो आपको ढाई लाख से ज्यादा एनुअल इनकम नहीं होना चाहिए। अगर आप गलती से ये चूज कर लेंगे तो आपको वहीं पे रिजेक्ट हो जाएगा, तो विशेष ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे बारहवीं क्लास की जानकारी बताना है कि बोर्ड का नाम, पासिंग ईयर बाईस तेईस ही रहेगा, कितना परसेंट आपको मिला है ये आपको बताना है। Any of your family member currently receiving applying for LIC golden jubilee जो scholarship चल रहा है, इसके अलावा आपके और भी कोई फैमिली मेंबर अप्लाई कर रहे हैं, रिसीव कर रहा है scholarship, तो आप यस करेंगे और उसका जो है यहाँ पे बता देंगे नाम और उसके साथ रिलेशन क्या है, आपका ब्रदर है कि सिस्टर है। मतलब अगर आपका कोई भाई भी अप्लाई कर रहा है तो आप यस करके बता सकते हैं, नहीं है तो नो कर देंगे। और are you receiving any other scholarship, आप कोई और भी scholarship अप्लाई कर रहे हैं तो हाँ कर देंगे।
और उस एनजीओ scholarship के बारे में आप बता सकते हैं। नहीं रिसीव कर रहे हैं कोई अदर scholarship तो आप यहाँ पे नो कर देंगे। यहाँ बैंक अकाउंट के बारे में जानकारी देना है, आईएफएससी कोड, बैंक का नाम, ब्रांच नेम, अकाउंट नंबर और 4 digit of Aadhaar number. Last का 4 डिजिट, मान लीजिए आपका आधार नंबर 12 डिजिट का होता है तो उसका लास्ट जो 4 अंक है वो बस लिखना है आप। फिर इन सबको डिक्लेयर करना है और फॉर्म को सबमिट करना है। अब हम बात करते हैं, मान लीजिए अगर आप 10वीं बेस पे फॉर्म भरे तो कैसे आएगा। 10वीं हम यहाँ चूज करेंगे तो 10वीं के अकॉर्डिंग यहाँ पे आएगा स्ट्रीम पर्पस टू परस्यू। तो आप क्या कर रहे हैं, 10वीं के बाद आप क्या कर रहे हैं, डिप्लोमा कोर्स कर रहे हैं, वोकेशनल कोर्स कर रहे हैं, इंटीग्रेटेड कोर्स कर रहे हैं, यहाँ पे आपको बता देना है। ठीक है, मान लीजिए हम डिप्लोमा कर रहे हैं तो डिप्लोमा चूज करेंगे। कोर्स का नाम बताएंगे, अच्छे से लिख देंगे कोर्स का नाम। कोर्स का ड्यूरेशन क्या है, 1 साल वाला है, 2 साल वाला, 3 साल, 4 साल वाला क्या है। फिर आप उसी तरह से फैमिली इनकम और 10वीं के बोर्ड के बारे में यहाँ पे आपसे पूछेगा पासिंग और परसेंटेज ऑफ मार्क्स और, और आपके फैमिली मेंबर कोई अप्लाई कर रहे हैं या पहले से रिसीव कर रहे हैं इस scholarship का तो उसके बारे में बताएंगे और बैंक डिटेल्स यहाँ पे भरेंगे। तो इस तरह से फॉर्म भरना है और यहाँ पे आपको क्या करना है, इन सबको टिक करना है और उसके बाद यहाँ पे सबमिट करना है। तो चलिए इसे सबमिट करते हैं। सबमिट करते हैं फ्रेंड्स, आपका यहाँ पर रजिस्ट्रेशन जो है सक्सेसफुली हो जाता है। यहाँ आपको रजिस्ट्रेशन आईडी मिल जाता है, आप इसे नोट कर लेंगे, इसे स्क्रीनशॉट भी ले लीजिएगा, भूलिएगा मत बिल्कुल। यहाँ पे बोल रहा है कि please contact Patna divisional office, तो मैंने अपना जो है ना पटना एड्रेस डाला हुआ है, तो इसीलिए आप बोल रहा है कि पटना डिविजनल ऑफिस आपको कॉन्टेक्ट करना है। आप अगर बिहार से भरेंगे, गोपालगंज से, तो गोपालगंज में बोलेगा कि आप कॉन्टेक्ट करिए। मतलब इनका जो एलआईसी ऑफिस जो भी आपका इर्द गिर्द रहेगा ना, उसके अकॉर्डिंग ये लोग आपको जो है ये देंगे कि आप कहाँ पे कांटेक्ट करेंगे। तो एलआईसी का पटना डिविजनल ऑफिस में आपको कांटेक्ट करना है। इनका फोन नंबर भी यहाँ दिया हुआ है, आप इस फोन नंबर पे बात कर सकते हैं ताकि वो लोग आपको फर्दर जो है प्रोसेस समझा सके कि इसके आगे का प्रोसेस क्या है। अगर आपसे डॉक्यूमेंट्स मांगेंगे तो डॉक्यूमेंट्स आपको देना होगा, कब इसका मेरिट आएगा, मेरिट के बारे में जो आपको पता करते रहना है, या एलआईसी की जो ऑफिशियली वेबसाइट है यहाँ पे भी आप जो है इसके बारे में जरूर पता कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे इस LIC India dot in की होम पेज पे यहाँ देखेंगे क्लिक है to apply for LIC golden jubilee scholarship. तो इसी तरह से जो जब इसका मेरिट बनेगा तो मेरिट यहाँ पे इसी तरह से आपको जो है दिखाई देगा। तो I hope आपको समझ में आया होगा इस scholarship के बारे में। आगे फर्दर अपडेट अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, हम उसके ऊपर अलग से वीडियो लेकर आएंगे। फिलहाल आप लोग फॉर्म को अप्लाई करिए, जैसे कोई फर्दर अपडेट आता है तो हम इसके ऊपर अलग से एक सेपरेट वीडियो कवर करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो बहुत ही अच्छी scholarship है, अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं और इस scholarship पाना चाहते हैं तो आप फॉर्म को अप्लाई करिए, सबके लिए मौका है, हर कोई यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप को आप ज्वाइन नहीं कर रहे हैं आप लोग, होता क्या है ना कि मैं वहां पे कुछ छोटे मोटे अपडेट शेयर कर देता हूं जो आपके ही काम के लिए रहता है। मान लीजिए ये एलआईसी का आपने फॉर्म भर दिया, मेरिट आया, हम वीडियो नहीं बना सके, कहीं दूसरे जगह गए हुए हैं या हमारे पास समय नहीं मिल पाया, तो हम क्या करेंगे, इस मेरिट लिस्ट को वहां शेयर कर देंगे, तो फिर आप लोग अपडेट नहीं ले पाइएगा। तो इसलिए टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और वहां पे फर्दर अपडेट्स आप लेते रहिएगा। छोटे मोटे बहुत सारे अपडेट आते हैं जो हम वीडियो के माध्यम से आपको नहीं बता पाते हैं, तो इसीलिए टेलीग्राम पे हम लोग क्या करते हैं, शेयर कर देते हैं। वहां लगभग लगभग 45,000 लोगों ने ज्वाइन किया हुआ है और रेगुलर अपडेट ले रहे हैं।
न्यूज़पेपर की कटिंग भी आपको रेगुलर शेयर की जाती है। तो तमाम चीजें हैं टेलीग्राम पे, व्हाट्सएप ग्रुप पे आप ज्वाइन होइए और हमें ज्यादा से ज्यादा सपोर्ट करिए ताकि हम इसी तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियो और बिल्कुल सही और सटीक जानकारी के साथ आपको जो है यहाँ पे बताएं। बहुत सारे ऐसे चैनल वाले को हम देख रहे हैं जो फेक जानकारी दे रहे हैं और उनका वीडियो बहुत ज्यादा चल रहा है, फेक बना रहे हैं, आप लोग खूब देख रहे हैं उनका वीडियो। तो प्लीज ऐसे चैनल वालों से बच के रहें। हमें सेफ कम्युनिटी चाहिए, सही जानकारी देने वाला आदमी चाहिए, उनको सपोर्ट करें। तो आप लोग डिसाइड करिए, पहले तो आप लोग ये डिसाइड करिए कि यूट्यूब पे कौन बढ़िया जानकारी दे रहा है और उसी चैनल को आप सपोर्ट करिए, समझ रहे हैं ना। फेक कोई बता रहा है आप लोग उसको बिल्कुल सपोर्ट ना करिए। तो I hope आप लोग समझे होंगे और इस यूट्यूब कम्युनिटी को और आगे बढ़ाएंगे, मुझे यही उम्मीद है। मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।